नमस्कार दोस्तों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, मैं इसमें बात करने वाला हूं राजनीति का बाज बनने का तरीका क्या है। जी हां, यदि वाकई आप राजनीति के बाज, राजनीति के धुरंधर, राजनीति के तीस मार खां, राजनीति के सर्वोच्च शिखर पर पहुंचना चाहते हैं तो सबसे पहला काम आपको क्या करना होगा, आपको मुर्गियों के साथ दाना चुगना बंद करना पड़ेगा। जी हां दोस्तों, किसी भी राजनेता की सफलता में उसकी संगत का बहुत बड़ा रोल होता है। और ऐसे लोग जो बहानेबाज हैं, ऐसे लोग जो परफॉर्मर नहीं हैं, उनकी संगत छोड़िए। पार्टी में होंगे बहुत सारे लोग, कैसे होंगे जो केवल बकवास करने वाले हैं, बातें करने वाले हैं, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, लेकिन करते हुए कभी कुछ नहीं दिखते हैं। बहुत सारे लोग मिलेंगे बहानेबाज, मैं ये करूंगा कल से, मैं ये करूंगा परसों से, बस अभी बारिश आ गई है, बारिश का मौसम निकल जाए, अभी मेरी स्थिति ठीक नहीं है, ठीक हो जाए, अभी बस इतना सा हो जाए फिर मैं करूंगा। और यकीन मानिए ये तब भी नहीं करेंगे, कभी भी नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इनको, इनको ऐसे, ऐसे लोगों के साथ ही रहना पसंद है। ये नाकामयाब है, नाकामयाब थे और नाकामयाब ही रहने वाले हैं, क्योंकि इनका स्तर वही है और आपकी संगत का आपके ऊपर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। तंदूर के पास बैठेंगे तो आंच आएगी ही आएगी, अगर फूल के पास बैठेंगे तो खुशबू आएगी ही आएगी, कालिख की कोठरी में जाएंगे तो कालिख लगेगी ही लगेगी। ये, ये, ये वो नियम है जो सार्वभौमिक नियम है, ये वो नियम है जो अटूट है, इनका, इनका कोई, कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, कोई इसमें रत्ती भर भी झूठ नहीं है। जैसी संगत रखेंगे वैसी रंगत चढ़ जाएगी। बहानेबाज लोगों को साथ रखेंगे बहानेबाज बन जाएंगे, नाकारा लोगों को साथ रखेंगे नाकारा बन जाएंगे। ऐसे लोगों को साथ रखेंगे जो प्रोडक्टिव नहीं है तो आप भी नॉन प्रोडक्टिव बन जाएंगे। और क्या करना है, आज से ही देखो, आपके अड़ोस पड़ोस में, आपकी रिश्तेदारी में, आपकी जान पहचान में जो भी ऐसे लोग हैं जो नॉन परफॉर्मर हैं, उनसे नाता तोड़ लो। कुछ लोगों को मेरी बात कड़वी लगेगी, लेकिन मेरा काम है कड़वी दवाई देने का, शायद असर कर जाए। आपकी फैमिली में हो सकता है, आपके रिलेटिव्स हो सकते हैं, आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, आपकी पार्टी संगठन के लोग हो सकते हैं, जो नॉन परफॉर्मर हैं, इनसे नाता तोड़िए, क्योंकि नॉन परफॉर्मर तुम्हें भी नॉन परफॉर्मर बना देगा। और यदि आप पार्टी या संगठन चलाते हैं तो रेगुलर, रेगुलर वॉच रखिए इन नॉन परफॉर्मर पर, रेगुलर निगाह रखिए और इनको आइडेंटिफाई करिए, इनको वार्न करिए। और जब लगे कि नहीं होंगे, नहीं सुधरेंगे, नहीं सुधरने वाले हैं, क्योंकि ज़्यादातर non performer habitual non performer हैं, सिचुएशनल नॉन परफॉर्मर नहीं है। अब हैबिचुअल नॉन परफॉर्मर और सिचुएशनल नाम से पता चल रहा है जिनकी आदत है काम ना करने की। सिचुएशनल कई बार हालात ऐसे होते हैं, कई बार सच में सिचुएशन खराब होती है, कई बार व्यक्ति वाकई में बीमार होता है, कई बार वाकई फैमिली में कुछ इश्यूज होते हैं, कई बार वाकई सिचुएशन ऐसी चल रही होती है जब इंसान को अपने आप को रोकना पड़ता है। लेकिन कितने दिन, महीना, दो महीना, तीन महीना। अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति एक साल से नॉन परफॉर्मर है, एक साल, दो साल से नॉन परफॉर्मर है, यानी उसकी स्थिति ठीक ही नहीं हुई है। एक्चुअल में करना नहीं आता या करना नहीं चाहता, नहीं आता का इलाज है, नहीं चाहता का इलाज नहीं है, ये नॉन परफॉर्मर है क्योंकि ये परफॉर्म करना ही नहीं चाहता। ऐसा लगता है बस नाम हो जाएगा, पार्टी आगे बढ़ जाएगी, संगठन आगे बढ़ जाएगा और उसके साथ हम भी तैर जाएँगे, हम भी सफल हो जाएँगे। और अगर मान लीजिए सभी ऐसा कर ले, सभी ऐसा तय कर ले, तो फिर फिर तो बहुत नुकसान हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, हमें खुद आइडेंटिफाई करना है कि अगर हमें बाज, पहले तो तय करना है क्या हमें बाज बनना है, क्या वाकई हमें राजनीति का धुरंधर बनना है, क्या वाकई हमें राजनीति का महारथी बनना है, क्या वाकई हमें राजनीति में शीर्ष पर पहुंचना है या नहीं पहुंचना है। क्योंकि ये मुश्किल काम है। हर किसी को आराम करना पसंद होता है, हर किसी को आसान काम पसंद होता है। और मैं क्या कह रहा हूं, उल्टा कह रहा हूं, मैं वो कह रहा हूं जो मुश्किल काम है वो चुनो, क्योंकि मुश्किल काम करोगे तो तुम्हें आदत पड़ेगी चैलेंज को स्वीकार करने की। और जो बड़े होते हैं, जो सफल होते हैं, जो शीर्ष पर पहुंचते हैं, वो वही होते हैं जो चैलेंज टेकर होते हैं, जो चैलेंज से भागते नहीं है बल्कि चैलेंज को खुशी खुशी स्वीकार करते हैं। और मान लीजिए, मान लीजिए आदर्श स्थिति हो, लहरों के साथ तो कोई भी तैर लेता है, है नाव को लहरों के साथ लेकर के जाना हो तो करना क्या है भाई, चप्पू भी नहीं चलाना है, नाव में बैठ जाओ, नाव पानी अपने आप ले जाएगा। मुश्किल क्या है, धारा के विपरीत बहना। जब हालात फेवरेबल ना हो, जब चीजें फेवरेबल ना हो, जब सपोर्ट ना मिल रहा हो, जब आपकी विचारधारा, आपके विचार को लोग स्वीकार ना कर रहे हो, तब तभी संघर्ष है, तभी स्ट्रगल है। और यहीं यहीं व्यक्ति पता चलता है कि व्यक्ति का व्यक्तित्व कैसा है, क्या वाकई वो बड़ा होने के लिए बना है या वो एक साधारण व्यक्ति या साधारण जीवन जीने के लिए बना है। और इसमें आपका संगत बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब आप देखते हैं बुरे लोग जब इकट्ठे होते हैं और बुरे लोगों को बुरे लोगों की संगत पसंद आती है। और एक कहावत है, आचार्य चाणक्य ने कहा था, जब आप लंबे समय तक बुराई के साथ जीने लगते हैं तो आपको बुराई में बुराई दिखनी बंद हो जाती है। जी हाँ, बुराई में बुराई दिखनी बंद हो जाती है। आपको लगता है यार आर्थिक स्थिति खराब है इसलिए बुरा है, इसके माता पिता ने अच्छी शिक्षा नहीं दी इसलिए बुरा है, इसके हालात ठीक नहीं थे इसलिए बुरा है, इसके साथ ये सिचुएशन, ये हादसा हो गया इसलिए बुरा है। उस बुराई का कोई ना कोई लेजिटिमेट कारण भी दिख जाता है, मिल जाता है, ढूंढ लिया जाता है। और जब आप बुराई को लेजिटिमेट, लेजिटिमेट मानने लगते हैं, बुराई के कारण को वास्तविक मानने लगते हैं, बुराई को जो गलत कर रहा होता है उसको निर्दोष मान करके उसको विक्टिम मानने लगते हैं, तो हम क्या कर रहे होते हैं, हम दो, दोहरा नुकसान कर रहे होते हैं। पहला नुकसान तो वो बुराई बढ़ रही है, दूसरा वो सुधरने का उसे अवसर भी नहीं मिलेगा, वो सुधर भी नहीं पाएगा। और ये बुरे लोग संगठित हो जाते हैं और अच्छे लोग अच्छे लोगों को संगठित होने में समय लगता है। तो हमें क्या करना है, हमें परफॉर्मेंस देखने हैं अपनी पार्टी में, अपने संगठन में। अगर राजनीति करते हैं तो राजनीति में, अगर बिजनेस करते हैं, व्यापार करते हैं, काम धंधा करते हैं, तो वहां भी परफॉर्मर देखें जो आउट परफॉर्म कर रहे हैं। गिने चुने होंगे लेकिन होंगे जिनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। तो क्या करिए, अपने आप को इन, इन परफॉर्मर्स के साथ एसोसिएट करने की कोशिश करिए।
राजनीति के जो धुरंधर हैं, जो महारथी हैं, उनके आसपास अपने आप को रखिए, उनकी जीवनी को पढ़िए, उनकी स्टोरीज के बारे में पढ़िए, उनके शेड्यूल को देखिए, उनके रूटीन्स को फॉलो करने की कोशिश करिए, उनकी टीम में किस तरह के लोग हैं, वो किस तरह से बातचीत करते हैं, उनका बिहेवियर किस तरह का है, वो किस तरह के लोगों के साथ रहना पसंद करते हैं, वो किस तरह की किताबें पढ़ते हैं, वो कितना समय अपनी ग्रोथ पर, अपनी पर्सनैलिटी के इंप्रूवमेंट पर, अपनी नॉलेज के इंप्रूवमेंट पर लगाते हैं। और जब जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि वाकई उनकी परफॉर्मेंस या आउट परफॉर्म होने का एक बड़ा कारण उनका बिहेवियर है, उनकी संगत है, क्योंकि वो भी अपने से अच्छे लोगों की संगत को पसंद करते हैं, अच्छे लोगों के साथ समय बिताना पसंद करते हैं। मैं बहुत सारे ऐसे साथियों को जानता हूँ, बहुत सारे पार्टनर पार्टी के अलग अलग पार्टियों के लोग हैं, हमारी संगठन में भी हैं, इंस्टीट्यूट में भी हैं, बहुत सारे राजनीति के मेरे विद्यार्थी हैं। इन हज़ारों विद्यार्थियों में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और बहुत सारे ऐसे हैं जो परफॉर्म नहीं कर रहे हैं। अब ये जो परफॉर्म कर रहे हैं तो देखता हूं इनकी पटती भी उनसे जो परफॉर्मर है, और जो परफॉर्मर नहीं है उससे किसकी नहीं पटेगी, उसकी नॉन परफॉर्मर की नहीं पटेगी। क्यों? क्योंकि उन्हीं हालातों में जब एक व्यक्ति परफॉर्म कर रहा है और उन्हीं हालातों में, उससे भी बुरे हालातों में जब एक व्यक्ति परफॉर्म कर रहा है और उन्हीं हालातों में उस, उससे अच्छे हालातों में दूसरा परफॉर्म नहीं कर रहा, तो गलती हालातों की नहीं है, गलती इस नॉन परफॉर्मर व्यक्ति की है। जब एक जैसा सिचुएशन हो, जब एक जैसी सिचुएशन क्रिएट की जाए सबके लिए, कोई परफॉर्म अच्छा कर रहा है, कोई नहीं कर रहा, तो फिर करना नहीं आता या करना नहीं चाहता, नहीं आता तो हम उसको सिखा देते हैं, ट्रेन कर देते हैं, गाइड कर देते हैं, लेकिन उसके बाद भी नहीं कर रहा है तो करना नहीं चाहता। अब नहीं चाहता का तो सबको इलाज नहीं है, नहीं चाहता का तो एटीट्यूड प्रॉब्लम है। और ये ये जो नाकामयाब है, नॉन परफॉर्मर है ना, ये तुम्हें भी नॉन परफॉर्मर बना देंगे, देख लेना। और मेरी बात पर विश्वास ना हो ना, दस पंद्रह दिन नॉन परफॉर्मर के साथ देखना, समय बिताकर परफॉर्मर की जगह, तो आपको लगेगा कि वो सही है अपनी जगह। उनके बाद आपको लॉजिकल लगने लगेंगे, उनकी बातें तर्कसंगत लगने लगेंगी, लेकिन वो सब बहानेबाजी है, क्योंकि बहानेबाजी में और लॉजिकल रीजन में थोड़ा सा बाल बराबर अंतर है। आपको तय करना पड़ेगा। अगर आप परफॉर्मर्स के साथ रहेंगे आप वाकई परफॉर्म करेंगे, अगर आप अचीवर्स के साथ रहेंगे आप अचीव करेंगे, अगर आप लीडर्स के साथ रहेंगे लीड करेंगे, अगर आप अच्छे लीडर के साथ करेंगे रहेंगे अच्छे अच्छी, अच्छी तरह लीड करेंगे, अच्छे लीडर्स के गुण आपके अंदर आएंगे। अगर आप नॉलेजेबल लोगों के साथ रहेंगे नॉलेज आपके अंदर आएगी। अगर आप अमीर लोगों के साथ रहेंगे आपको अमीरों के गुण पता चलेंगे। अगर आप सफल लोगों के साथ रहेंगे आपको सफलता के पैरामीटर्स पता चलेंगे। यदि आप नॉन परफॉर्मर्स के साथ, गालियां गलौज करने वाले के साथ, बदतमीज लोगों के साथ, नाकारा लोगों के साथ, उन लोगों के साथ जो पढ़ाई लिखाई पर ध्यान नहीं देते, उन लोगों के साथ जो नॉलेज पर ध्यान नहीं देते, आपको ये सब चीजें फिजूल लगने लगेंगी। जी हाँ, मेरे पास आते हैं बहुत सारे लोग, जब काउंसलिंग के लिए आते हैं, ढाई हज़ार रुपये पैंतालीस मिनट के लिए हम लोग उनको चार्ज करते हैं या बताते हैं, तो वो कहते हैं नहीं साहब ये तो बहुत ज़्यादा है। अच्छा, उनको राजनीति करनी है, राजनीति में आना, राजनीति और वो राजनीति जिसमें ढाई तीन लाख रुपए की कोई वैल्यू नहीं होती है, अगर कोई बड़ा कार्यक्रम करना पड़ जाए तो ढाई तीन लाख कब खर्च होता है पता नहीं चलता। वो वहां व्यक्ति ढाई हजार रुपये बोलता है तो हमारी टीम समझ जाती है, वो कहते हैं नहीं नहीं आप एक काम करिए, आप अपने हिसाब से राजनीति कर लीजिए, क्योंकि आप राजनीति के लिए नहीं बने। ये पहला प्रिंसिपल ही है जहां पर वो फेल हो जाते हैं। क्यों? ऐसा नहीं उनके पास पैसा नहीं है, ऐसा नहीं वो अरेंज नहीं कर पा रहे, ऐसा नहीं है कि वो बाकी काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन उन्हें इंपॉर्टेंस नहीं पता। उन्हें नहीं पता अच्छे लोगों की संगत का क्या असर पड़ता है, उन्हें नहीं पता कि एक सही सलाह जीवन में कितने हमारे एफर्ट्स को कम कर देती है। एक कोई सही टाइम पर खेला गया सही दाव हमारे जीवन को कितना आसान बना सकता है, नहीं मालूम है, क्योंकि उन्हें इसका असर नहीं पता। उन्हें नहीं पता कि संगत से संगत से व्यवहार में बदलाव आता है, संगत से हमें सफलता या असफलता मिलती है। हमारी सफलता असफलता के लिए हमारी संगत, हम कैसे लोगों के साथ रहते हैं, बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। और उसके बाद आपका बिहेवियर भी, आप उस संगत के साथ कैसा बिहेव करते हैं, किस तरह से रिएक्ट करते हैं। तो अच्छे परफॉर्मर लोगों के साथ रहिए और अपने अपने आप को सफल होने पर, सफलता के मार्ग पर लाने पर, सफलता के बारे में बात करने पर विवश करिए। ऐसे माहौल में डालिए जहां आपको केवल और केवल सफलता के बारे में, सफल लोगों की कहानियों के बारे में, सफलता के आयामों के बारे में पता चले, ना कि असफलता की कहानियां, असफलता के आयाम, असफलता के बारे में। हम लोग जो तरक्की कर रहे हैं, ग्रोथ कर रहे हैं, हमारी टीम जो ग्रो कर रही है, हम लोग जो सफलता के नए आयाम स्थापित कर रहे हैं, उसका एक बड़ा कारण ये भी है क्योंकि हम एक अच्छी टीम है। हम सबका एक ही फोकस है, हम सब केवल और केवल पॉजिटिव एनर्जी के साथ, पॉजिटिव चीज़ों पर, पॉजिटिव लोगों के साथ रहना पसंद करते हैं और नकारात्मक लोग, नकारात्मक चीज़ों को बिल्कुल पूरी तरह से हटा दिया जीवन से, हटाते जा रहे हैं, आगे भी हटाते रहेंगे। आप भी करके देखिए, बदलाव आएगा, यकीनन जीवन में बहुत बदलाव आएगा। फिर भी कोई डाउट हो, कोई परेशानी हो, कोई सवाल हो तो डायरेक्ट मुझसे बात करिए। मैं गारंटी दे रहा हूं, मैं गारंटी दे रहा हूं आपको पाँच दस मिनट में कोई ऐसी बात दे जाऊंगा शायद आपका जीवन बदल दे, शायद आपको गाइड कर पाऊं, शायद आपको सिखा पाऊं, समझा पाऊं। और फ्री ऑफ कॉस्ट, पैसा नहीं लूंगा पाँच दस मिनट बात करने का, फ्री ऑफ कॉस्ट बात करिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां नंबर मिल जाएगा, डायरेक्ट मेरी टीम से बात कर सकते हैं, वो मुझसे बात करा देंगे। कोई और डाउट है, कुछ और पूछना चाहते हैं, कोई और सवाल है, किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ज़रूर हमारी टीम वो मैसेज मुझे देगी और मैं डेफिनेटली इस टॉपिक पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। आज के लिए इतना ही, आगे किसी और विषय पर बात करेंगे। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।